स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आप सभी के साथ Polotical Science Book No 2 और ये चैप्टर नंबर 9 है, जिसका नाम है स्वतंत्र भारत में राजनीति। तो ये तो बुक का नाम है और चैप्टर का नाम है भारतीय राजनीति में नए बदलाव। ऑलरेडी हमने Polotical Science Class 12th के सारे चैप्टर के वीडियोस आप लोगों के लिए यूट्यूब चैनल पे ला रखा है, उसके प्लेलिस्ट बन रखे हैं। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो जरूर देखें, बहुत लोगों के द्वारा पसंद किया गया है। इसी कारण से आज हमारा चैनल 10,000 की फैमिली पूरा करने वाला है। आप लोगों से भी गुजारिश है कि यदि आपको हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। हम आप सभी के लिए प्रतिदिन किसी न किसी क्लास के किसी न किसी चैप्टर का वीडियोस बनाते रहते हैं ताकि आपको एग्जाम में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। हालांकि आपको यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे और मैं ये भी नहीं कहता कि मेरी वीडियोस बहुत अच्छी है, बाकी लोगों की वीडियोस बहुत खराब है, ऐसा कुछ नहीं। आप जिन टीचर से बहुत ही बेहतर तरीके से समझ पा रहे हैं ना, वही आपके लिए बेहतर है। मैं आपको ये भी फोर्स नहीं कह सक-, कर सकता कि आप हमारे ही वीडियोस को देखो, हमारे ही वीडियोस से समझो, नहीं, आपको जिन सर या फिर जिस यूट्यूब टीचर के वीडियो समझ में आ रहा है आप उन्हें देखो, और यदि आप हमारे वीडियोस को देखते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। इसमें भी कोई फोर्स नहीं है कि आपको अगर वीडियो पसंद नहीं आ रहा तो आपको मैं जबरदस्ती बोल रहा हूं कि वीडियो को लाइक करो, ऐसा कुछ नहीं है। तो आइए अब हम मुद्दे पे आते हैं। आज हमारा जो Polotical Science Book No 2 है और क्लास 12 चैप्टर 9 भारतीय राजनीति में नए बदलाव, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। आज इसके अंदर मैं बहुत सी रोचक जानकारियां भी आपको दूंगा जो आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, आपके फ्यूचर के लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि Polotical Science एक ऐसा सब्जेक्ट है ना जिसमें कई प्रकार की ऐसी जानकारी है जो आपके रियल लाइफ में आपको काफी मदद करने वाला होता है। आपके रियल लाइफ में कई बार आपको वो कई प्रकार की परेशानियों से बचाने में आपकी मदद करता है। तो आइए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट से। सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है 1990 का दशक, 1990 का दशक की बात हो रहा है। ये हमारे जन्म के साल की बात है, तो इसे मैं और बेहतर से समझाने की कोशिश करूंगा। हालांकि आ, मैंने ऐसा कुछ देखा तो नहीं है, लेकिन हिस्ट्री ऑफ Polotical Science में होता क्या है कि हम अपने पुराने चीजों को तो दोहराते हैं। अब जरूरी थोड़ी ना है कि हमने आजादी को देखा होगा तभी हम 1947 की बातों को पढ़े, ऐसा नहीं होता है। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद क्या हुआ, राजीव गांधी को प्रधानमंत्री बनाया गया। और अब राजीव गांधी कौन थे आपको पता है, इंदिरा गांधी के पुत्र थे। और इंदिरा गांधी पहले प्राइम मिनिस्टर थी जिनकी हत्या कर दी गई थी। उसके बाद उनके पुत्र राजीव गांधी को प्रधानमंत्री बनाया गया। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में हुए लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को भारी जीत दिलाई। अब यहाँ पे जो पॉइंट सब आ रहा है कि लोकसभा क्या है, सांसद क्या होते हैं, मतदान क्या होते हैं, ये सारी चीजें आप बच्चों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है। आप अब क्लास 12th के बच्चे हो, आपको ये सारी चीजें ऑलरेडी समझ में आ रही होगी। तो यहाँ पे मुद्दे की बात है कि 1984 में जो चुनाव हुआ उन्नीस सौ चौरासी में, उसमें क्या हुआ, कांग्रेस को भारी जीत दिलाई। किसने? राजीव गांधी ने। हालाँकि यहाँ पे थोड़ी सी सिंपैथी थी इंदिरा गांधी के हत्या का, इस कारण से भी इनको बहुत ज्यादा मत प्राप्त हुआ था। उन्नीस सौ नवासी में आम चुनावों में किसी भी दल को बहुमत प्राप्त न होने की स्थिति में भारतीय राजनीति में केंद्रीय स्तर पर गठबंधन के युग का आरंभ हुआ। आज हम लोग कई राज्यों में केंद्र की सरकार में ही देखते हैं गठबंधन की सरकार बनती है, मतलब दो या दो से अधिक अलग-अलग पार्टी, राजनीतिक पार्टी मिलके आपस में संयोग हो जाता है, मतलब जोड़ हो जाता है उन लोगों का, आपस में एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं और फिर गठबंधन की पार्टी का निर्माण करते हैं। तो ऐसा ही कुछ हुआ कि उन्नीस सौ नवासी में, देखिए उन्नीस सौ चौरासी के बाद जब पांच साल के बाद उन्नीस सौ नवासी में यहाँ पे आम चुनाव हुआ, उसमें किसी भी दल को बहुमत ही नहीं प्राप्त हुआ। तो ऐसे में क्या हुआ, लोग अलग-अलग पार्टी के साथ मिलके गठबंधन की सरकार बनानी शुरू की और यहीं से गठबंधन का युग शुरुआत भी हुआ। इस बदलाव में राष्ट्रीय राजनीति में क्षेत्रीय दलों की भूमिका में अभिवृद्धि की। जब ये गठबंधन की बातें आने लगी, इससे जो क्षेत्रीय पार्टी थी, जो राज्य स्तरीय पार्टी थी, उनके स्वाभिमान में, उनके आ, कह सकते हैं पावर में बहुत वृद्धि हुई। 1990 के पश्चात भारतीय राजनीति में सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक स्तर पर कई बदलाव देखे गए हैं। 1990 के बाद क्या हुआ कि भारत के पॉलिटिक्स में सामाजिक स्तर पर भी बदलाव देखा गया, आर्थिक स्तर पर भी बदलाव देखा गया, राजनीतिक स्तर पर भी बदलाव देखा गया, जिन्होंने भारतीय राजनीति की दिशा एवं दशा दोनों को बदलने का काम किया। हमारे इंडियन पॉलिटिक्स को भारतीय राजनीति में कई प्रकार के परिवर्तन 1990 के पश्चात आए। जब गठबंधन का सरकार बनना शुरू हुआ, किसी भी पार्टी को बहुमत प्राप्ति नहीं हो रहा था, अलग-अलग पार्टियों के साथ मिलके वो एक दूसरे के साथ मिलके सरकार बना रहे थे। इसके बाद सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्तर पर कई प्रकार के परिवर्तन देखने को मिला, जो भारत की राजनीति अर्थात इंडिया के पॉलिटिक्स की दशा और दिशा दोनों बदलने का काम किया। आगे के पॉइंटों को देखते हैं। अब बात आता है कि 1990 के बाद प्रमुख बदलाव क्या हुआ। जैसे कि पहले के स्लाइड में हमने बात किया है, 1990 के समय में कई सारे बदलाव हुए, उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा में बदलाव हुआ, उन्नीस सौ नवासी में हुआ। तो इसके बाद प्रमुख बदलाव जो मेन चेंजेस था वो क्या-क्या है, 1990 के बाद प्रमुख बदलाव क्या-क्या हैं। तो देखिए, कांग्रेस प्रणाली की समाप्ति हो गई। 1990 के बाद सबसे प्रमुख काम यही हुआ है कि कांग्रेस प्रणाली की समाप्ति हो गई। अब आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि कांग्रेस प्रणाली क्या होता है। तो बच्चों, मैंने कांग्रेस प्रणाली के बारे में प्रॉपर एक वीडियो बना रखा है कि कांग्रेस प्रणाली होता है क्या है। फिर भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा हिंट तो दे ही सकता हूँ। तो कांग्रेस प्रणाली क्या है उस ये समझ लीजिए कि सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के वर्चस्व का भारत में होना कांग्रेस प्रणाली कहलाता था। इसी का सरकार केंद्र में है, इसी का सरकार राज्य में है, इसी के राष्ट्रपति, इसी के राज्यपाल, इसी का प्रशासन, इन्हीं की सरकार इमरजेंसी लगा रही है, काला दिन कर रही है, लोगों को परेशान कर रही है। तो मतलब एक व्यक्ति का वर्चस्व, जैसे पहले राजाओं का होता था, जैसे पहले तानाशाहों का हुआ करता था, ऐसे ही कांग्रेस का जो वर्चस्व था यही हमारा कांग्रेस प्रणाली कहलाता। तो 1990 के बाद जो सबसे प्रमुख काम हुआ है पहले नंबर पे, वो है कि भाई कांग्रेस का वर्चस्व समाप्त हो गया। दूसरे नंबर पे है राष्ट्रीय राजनीति में जनता दल एवं भारतीय जनता दल पार्टी की प्रभावशाली भूमिका। अब बात करेंगे कि कांग्रेस का वर्चस्व तो समाप्त हुआ, इसके बाद भारत की जो पॉलिटिक्स है, भारत की जो राजनीति है, भारत के अंदर जो जनता के द्वारा होने वाला डेमोक्रेटिकल शासन है, इसमें जनता दल का वर्चस्व आना शुरू हुआ, भारतीय जनता पार्टी का प्रभावशाली भूमिका देखने को मिला। जो आज आप एनडीए, बीजेपी वगैरह के नाम से जानते हो, नरेंद्र मोदी को तो कौन नहीं जानता, बच्चा बच्चा के मुंह पे यही सवाल होता है, यही जवाब होता है, मोदी जिंदाबाद, हर हर मोदी, घर घर मोदी, मोदी है तो मुमकिन है। तो मोदी को तो लगभग लगभग भारत के आप विदेशों में भी लोग जानते हैं। आजकल तो भारत का डंका बाहर के देशों में भी बजता है बड़े धूमधाम से। पहले हम भारतीयों को बाहर के देशों में उतनी इज्जत नहीं मिलती थी, लेकिन अब हालांकि मैं तो कभी विदेश गया नहीं और ना विदेश के बारे में जानता हूँ, जैसा सुनता हूँ वैसी बातें आपको बता रहा हूँ, जैसा देखता हूँ न्यूज चैनल वगैरह पे। हालांकि ये न्यूज वाले भी तो एक का तीन, तीन का चार, पाँच, छह करके बताते हैं। फिर भी जहां तक लगता है कि आज भारत का डंका विदेशों में भी बजाया जा रहा है। तो भारत के राजनीति में अब कांग्रेस की मतलब प्राथमिकता कम हो गई और जनता दल और भारतीय जनता दल पार्टी का प्रभावशाली भूमिका देखने को मिला। यह 1990 के बाद का बदलाव में नंबर टू पे आप एग्जाम में लिख सकते हैं। तीसरे नंबर पे हम कहेंगे राष्ट्रीय राजनीति में मंडल मुद्दे का उदय हुआ। राष्ट्रीय राजनीति मतलब पूरे नेशनल रूप से जो आप कह सकते हैं भारतीय लेवल पे जो हमारा पॉलिटिक्स चल रहा था, उसमें मंडल मुद्दे का भी उदय हुआ। यह मंडल आयोग या मंडल मुद्दा जो है, इसके बारे में भी मैंने आपको एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है, तो आप उस वीडियो को जरूर देखें, आपके समझ में मंडल आयोग और मंडल मुद्दे सब आसानी से समझ में आएगा। तो भारत की राजनीति में ये मंडल मुद्दे का उदय हुआ, ये भी 1990 के बदलाव में आप कह सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है नई आर्थिक नीति आई, जैसे नई आर्थिक नीति के रूप में जाने जाने लगा, मतलब नई नई नीतियां, नई नई नियम कानून, बहुत सारे बदलाव देखने को मिला। इसके अलावा अलग अलग सरकारों ने, अलग अलग प्रकार के राजनीतिक पार्टियों ने ये नए नए नीतियों को भारत के अंदर इंप्लीमेंट किया, लागू किया। तो ये चार पॉइंट आप 1990 के बाद के प्रमुख बदलाव के अंदर लिख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है अयोध्या विवाद। हालांकि अभी की राजनीति में आपने काफी अयोध्या के बारे में सुना है, हालांकि ये सब कहानी जो है वो बहुत पुरानी है, लेकिन फिलहाल वर्तमान समय में ये केस कोई नई केस नहीं है। अयोध्या विवाद जो है वो यहाँ पे दिसंबर उन्नीस में अयोध्या, जिसे बाबरी मस्जिद के नाम से जाना जाता है, इस विवादित ढांचे के विध्वंस में एक नई घटनाओं का समापन हुआ। क्या हुआ कि जहां पे आज आपने सुना है अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करवाया है, हमारे उत्तर प्रदेश में यह बहुत ही प्यारा सा जगह है। यहाँ पे पहले बाबरी मस्जिद हुआ करता था और लोग कहते हैं, हमारा इतिहास कहता है ना कि पहले वहां पे मस्जिद था ही नहीं, पहले वहां पे मंदिर ही था जिसे ध्वस्त करके इन इस्लाम के शासकों ने वहां पे मस्जिद बनवाया था। हिंदुओं को आतंकित करके, डरा के, धर्म को बदल के, उनके विश्वास के साथ खेल के, उनकी संस्कृति को समाप्त करके वहां पे बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया। लेकिन आपने सुना है ना, इतिहास अपने आप को हमेशा दोहराता है। इतिहास फिर से दोहराया गया और फिर से राम मंदिर के जगह पे राम मंदिर का निर्माण किया गया। तो ये भी एक समय का मतलब कि अभी के वर्तमान समय में भी ये काफी सारी चीजें जो हैं राम मंदिर को लेके या अयोध्या विवाद को लेके वो न्यूज में आता ही रहता है। और यहाँ पे आपको गठबंधन की राजनीति का उदय हुआ, शाहबानो प्रकरण हुआ। अब शाहबानो के बारे में भी मैंने आपको प्रॉपर वीडियो में बता रखा है कि शाहबानो प्रकरण क्या था। यहाँ पे मुख्य रूप से हम बात करेंगे नई आर्थिक नीति के बारे में, जो मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि 1990 के बाद जो प्रमुख बदलाव था उसमें नई आर्थिक नीति क्या थी, क्योंकि ये महत्वपूर्ण है। तो देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में श्री पी बी नरसिम्हा राव के नेतृत्व वाली सरकार, जिसके वित्त मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, इन्होंने देश में नई आर्थिक नीति लागू किया, जिसके बाद में आने वाले सभी सरकारों ने इसे जारी रखा। देखिए डॉक्टर मनमोहन सिंह जो थे, ये कोई छोटे मोटे व्यक्ति नहीं थे। इनको अपने देश की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए भीष्म पितामह कह सकते हैं आप। जैसे कि महाभारत में भीष्म पितामह ने पितामह ने उस पूरे युद्ध का संचालन में अपना अहम रूप दिया था, अहम रोल अदा किया था, ऐसे ही हमारी आर्थिक स्थिति के नियमों और कानूनों में डॉक्टर मनमोहन सिंह के कार्यों को आप भूल नहीं सकते। इन्होंने जिस प्रकार की नीतियों को लागू किया, उन नीतियों को आगे आने वाले सभी सरकार ने फॉलो किया और उसे जारी रखा। इस नीति ने अर्थव्यवस्था के उदारीकरण और निजीकरण पर बल दिया। डॉक्टर मनमोहन सिंह जो पीवी नरसिम्हा राव के नेतृत्व वाली सरकार के समय में वित्त मंत्री थे, इनके द्वारा दिया गया आर्थिक नीति, जिसे हम नई आर्थिक नीति कहते हैं, उन्होंने जो नीतियां दी हैं वो हमारे भारत की अर्थव्यवस्था में उदारीकरण और निजीकरण पे ऊपर काफी बल दिया और इसे काफी सारे सुधार भी हमारे भारत के अंदर देखे गए हैं। कांग्रेस के प्रभुत्व की समाप्ति के बारे में अगर हम बात कर लें कि कांग्रेस का प्रभुत्व जो था, कांग्रेस प्रणाली जो था, वो किस प्रकार से धीरे-धीरे समाप्त हुआ है। कांग्रेस पार्टी की हार ने भारतीय पा-, पार्टी प्रणाली पर कांग्रेस के प्रभुत्व के अंत को चिन्हित किया। जब कांग्रेस पार्टी की हार हो गई जब उसे बहुमत प्राप्त नहीं हुआ, इसके बाद भारत की राजनीति में कई सारी दूसरी पार्टियों को प्रबल बहुमत प्राप्त हुआ, जिसमें ज्यादातर हमारे भारत के अंदर क्षेत्रीय पार्टियाँ हुआ करती थी। जो क्षेत्रीय पार्टी थी उनका यहाँ पे काफी मनोबल बढ़ाया गया। अब बहुदलीय व्यवस्था का युग शुरू हो गया। कई सारे दल मिलके भारत की राजनीति में अपने हाथ को फैला रहे थे और वो कार्यों को कर रहे थे। उन्नीस सौ नवासी के बाद गठबंधन की राजनीति शुरू हुई। 1989 के बाद क्या हुआ, अलग-अलग पार्टियाँ मिलके आपस में जुड़ के एक नए-नए सरकारों का निर्माण करना शुरू किया। क्योंकि मैंने आपको पहले के स्लाइड में बताया था कि उन्नीस सौ चौरासी में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की भारी जीत हुई, लेकिन उन्नीस सौ नवासी से ही आम चुनाव में ही इनको बहुमत नहीं मिला, किसी भी राज्य से बहुमत नहीं मिला। तो यहाँ पे क्या हुआ कि उन्होंने गठबंधन की राजनीति शुरू कर दी, अलग-अलग क्षेत्रीय पार्टियों के साथ मिलकर सरकार बनाना शुरू कर दिया। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, क्षेत्रीय दलों में अहम भूमिका आ गई। मतलब जो क्षेत्रीय दल थे, जो लोकल पार्टीज थे राजनीति के अंदर, उनकी महत्व यहाँ पे ज्यादा बेहतर दिखाई देने लगी, उनका योगदान यहाँ पे ज्यादा अच्छा दिखाई देने लगा, क्योंकि वो अपने क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा कार्य कर रहे थे, इसलिए उनको अपने क्षेत्र से लोगों का समर्थन भरपूर मात्रा में प्राप्त हो रहा था। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है गठबंधन का युग। कांग्रेस की हार के साथ भारत की दलीय व्यवस्था में उसका प्रभुत्व समाप्त हो गया। कांग्रेस की हार के साथ भारत की दलीय व्यवस्था जो थी, भारत के अंदर अलग-अलग दलों की व्यवस्था जो थी, उसका प्रभुत्व क्या हो गया, उसका जो प्रभुत्व कहने का मतलब है उसका प्रभाव, वो क्या हो गया, समाप्त हो गया और बहुदलीय शासन प्रणाली का युग शुरू हो गया। अलग-अलग दलों के साथ शासन करने की व्यवस्था यहाँ पे शुरू हो गई। अब केंद्र में गठबंधन सरकारों के निर्माण में क्षेत्रीय दलों का महत्व बढ़ गया। ऑलरेडी हमने बताया है कि अब केंद्र में भी सरकारों के निर्माण में, प्रधानमंत्री के निर्माण में जो क्षेत्रीय पार्टी थी, जो लोकल पार्टीज थी, उनका महत्व बढ़ गया। उन्नीस सौ नवासी के चुनाव के बाद गठबंधन का युग शुरू हो गया। इस चुनावों के बाद जनता दल और कुछ क्षेत्रीय दलों को मिलाकर बने राष्ट्रीय मोर्चा ने भाजपा और वाम मोर्चे के समर्थन में गठबंधन सरकार का निर्माण किया। क्योंकि मैंने आपको बताया है 1989 से आगे के समय में गठबंधन की सरकारें बननी शुरू हो गई, क्योंकि किसी भी एक राजनीतिक पार्टी को बहुमत ही नहीं प्राप्त हो रहा था। उन्नीस से 2004 तक भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार रही और इसी दौरान भारत के सर्वश्रेष्ठ बहुत बेहतर प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री रहे, क्योंकि इनके कार्यकाल को दुनिया कभी भूला नहीं सकता। इन्हीं का वो कार्यकाल है जब हमारे यहाँ परमाणु परीक्षण हुआ, जब हमारे यहाँ परमाणु बमों का निर्माण हुआ, असले बारूदों का निर्माण हुआ, नई नई टेक्नोलॉजियों का निर्माण हुआ, वो अटल बिहारी वाजपेयी ही थे जिनके कार्यकाल में इतनी सारी चीजों को बनाया गया था। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको समझने पड़ेंगे। 2004 से 2009 और 2009 से 2014 तक कांग्रेस के नेतृत्व में संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन की सरकार ने लगातार दो कार्यकाल पूरे किए थे। इस दौरान डॉक्टर मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री भी बनाया गया। 2014 में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने इतिहास रचते हुए 30 साल के बाद पूर्ण बहुमत प्राप्त किया। कब? 2014 में, याद रखिएगा। परंतु चुनाव पूर्ण गठबंधन की प्रतिबद्धता का सम्मान करते हुए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार बनाई। वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी का कांग्रेस मुक्त अभियान 21 राज्यों में सफल रहा। मतलब कांग्रेस को पूरी तरह से, पूरे तरीके से 21 राज्यों में ही समाप्त कर दिया गया। मतलब वहां पे कांग्रेस का सरकार ही नहीं है, वहां पे लोग उसे पसंद ही नहीं कर रहे हैं। तो ये किसका मतलब कि आप कह सकते हैं कि अभियान जो है वो बीजेपी का ही है कि कांग्रेस मुक्त बनाओ देश को। अब यहाँ पे उन्नीस सौ नवासी से अब तक केंद्र में 11 सरकारें रही है, ये ध्यान रखिएगा। ग्यारह सरकारें बदली है उन्नीस सौ नवासी से लेके अभी तक। सभी गठबंधन सरकारें रही है। नेशनल फ्रंट उन्नीस सौ नवासी, यूनाइटेड फ्रंट उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ संतानवे, यूनाइटेड फ्रंट जो है वो उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ संतानवे, एनडीए उन्नीस सौ अंठानवे से 2004 और यूपीए 2004 से 2014 और वर्तमान समय में भी अभी 2014 के बाद बीजेपी की सरकारें अभी वर्तमान समय टिल डेट तक अपने भारत में काम कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है गठबंधन सरकारों के उदय के कारण। अब गठबंधन के सरकार के उदय का प्रमुख कारण क्या है उसे जान लेते हैं कि गठबंधन की सरकारों का क्या कारण था जिसके कारण गठबंधन की सरकारों का उदय हुआ। तो सबसे पहले तो देख लीजिए, राष्ट्रीय राजनीतिक दलों का कमजोर होना। राष्ट्रीय राजनीतिक दलों का कमजोर होना, राष्ट्र में मतलब कि देश लेवल पे जो भी पार्टीज थी उनका कमजोर होने के कारण गठबंधन सरकार पे उदय हुए। क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का प्रादुर्भाव एवं सरकारों के निर्माण में बढ़ती भूमिका। जो क्षेत्र के लेवल के नेता थे ना, वो अपने क्षेत्र के लिए बेहतर काम कर रहे थे, वो अपने जाति को लेके, संप्रदाय को लेके इसके ऊपर राजनीति कर रहे थे, इसलिए क्षेत्र के लोग इन्हें समर्थन दे रहे थे। इसी कारण से राजनीति का इनके अंदर एक नए राजनीति का क्षेत्र लेवल पर उदय हुआ, जो बाद में जाके अलग-अलग पार्टियों के साथ मिलके गठबंधन की सरकार के रूप में इनका उदय देखने को मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है राष्ट्रीय मोर्चा का गठन। राष्ट्रीय मोर्चा का गठन, गैर साम्यवादी विपक्षी दलों ने 17 सितंबर सन 1988 को मद्रास में राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया था। याद रखिएगा, गैर साम्यवादी विपक्षी दल जितने भी थे उन्होंने मिलकर 17 सितंबर 1988 में मद्रास अर्थात जो अभी का चेन्नई है वहां पे राष्ट्रीय मोर्चे का गठन किया। तेलुगु देशम के नेता और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन टी रामाराव के मोर्चों में यह अध्यक्ष और विश्वनाथ प्रताप सिंह ने इसका संयोजक बनाया गया था। मोर्चे में जो शामिल हुए थे उसमें से प्रमुख दल था जनता दल, द्रमुक, असम गण परिषद, तेलुगु देशम और कांग्रेस। सन उन्नीस सौ नवासी में लोकसभा चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी और वामपंथी दलों के समर्थन से विश्वनाथ प्रताप सिंह के नेतृत्व में राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार सत्तारूढ़ हुई, मतलब कि उसकी सरकार वहां पे आई, उसी का सरकार का निर्माण किया गया। जनता दल द्वारा मंडल आयोग की सिफारिश को लागू करने के निर्णय के कारण राष्ट्रीय मोर्चे की जो सरकार थी उसका पतन हो गया, वो समाप्त हो गई, क्योंकि जनता दल ने जो मंडल आयोग की सिफारिश की, मंडल आयोग को लागू करने की सिफारिश की, इसी कारण से राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार का पतन हो गया था। नवंबर की बात है 1990 में केंद्र में राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार के पतन के बाद, जब यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि जब मंडल आयोग की जिक्र किया गया जनता दल के द्वारा, उसके बाद राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार का पतन हो गया। तो राष्ट्रीय मोर्चे के सरकार के पतन के बाद जनता दल का विभाजन हो गया, ये जनता दल की पार्टी टूट गई। देवीलाल और चंद्रशेखर के समर्थकों ने जनता दल से अलग होकर एक जनता दल समाजवादी की स्थापना कर लिया। कांग्रेस ने चंद्रशेखर को सरकार बनाने में सहायता भी दी। फलस्वरूप केंद्र में चंद्रशेखर के नेतृत्व में जनता दल की सरकार सत्ता में आ गई। मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे की बात है, कांग्रेस द्वारा सरकार के समर्थन वापस लेने के कारण इसका भी पतन हो गया। कांग्रेस के द्वारा क्या हुआ, पहले तो कांग्रेस ने अपने सपोर्ट से इसके सरकार का निर्माण करवाया और ये सरकारें बनी भी, लेकिन आगे चलकर जब कांग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया तो उसके बाद इसका भी पतन हो गया। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है गठबंधन की राजनीति। 1990 के दशक में कुछ ताकतवर पार्टियां और आंदोलन का क्रम चला। अब देखिए 1990 के समय में क्या हुआ, बहुत बड़ी बड़ी पार्टियों का आपस में टकराव हुआ। इन पार्टी तथा आंदोलनों ने आंदोलन के कारण दलित और पिछड़े वर्ग जैसे कि ओबीसी की नामुंदगी की गई, मतलब इनके बारे में भी सोचा गया, इनके बारे में भी समझा गया, इनको भी बेहतर बनाने की बातें की गई। उन्नीस सौ छियानवे में एक संयुक्त मोर्चा की सरकार बनी और इन पार्टियों में अहम किरदार था। संयुक्त मोर्चा की सरकार से इन पार्टियों का अहम किरदार था। उन्नीस सौ छियानवे में इसका निर्माण हुआ था। किस पार्टी का? संयुक्त मोर्चा की सरकार। और उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय मोर्चे के ही समान था संयुक्त मोर्चा। अब देखिए राष्ट्रीय मोर्चा जो पार्टी था, जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि यहाँ पे राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार का पतन जो हुआ था वो मंडल आयोग के सिफारिश करने के कारण हुआ था। तो सेम टू सेम जैसा राष्ट्रीय मोर्चा था वैसे ही संयुक्त मोर्चा का भी निर्माण किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है संयुक्त मोर्चे का गठन। अब जैसे कि राष्ट्रीय मोर्चा के बारे में हमने बात किया था ऐसे ही अब हम संयुक्त मोर्चे के गठन के बारे में बात कर लेते हैं। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में लोकसभा चुनावों में जन समाजवादी पार्टी का पराजय का सामना करना पड़ा, मतलब वो हार गई। अजीत सिंह के नेतृत्व में अनेक सांसदों ने जनता दल छोड़कर जनता दल का गठन किया। देखिए, जो अजीत सिंह थे उनके ही नेतृत्व में जनता दल को छोड़कर लोग अलग से जनता दल का गठन किया। नवंबर सन उन्नीस सौ बिरानवे में राज्य विधानसभा चुनावों से पूर्व जनता दल के पूर्व घटक जो पहले के मेंबर थे, उन्होंने जनता दल समाजवादी चंद्रशेखर के समर्थक अजीत सिंह के नेतृत्व वाले जनता दल तथा जनता दल के एकीकृत जनता दल को पुनर्जीवित करने का निर्णय किया। जो चंद्रशेखर की पार्टी सत्ता में आई थी वो किसके भरोसे आई थी? वो कांग्रेस के समर्थन के भरोसे से आई थी। लेकिन जब कांग्रेस ने समर्थन खींच लिया तो चंद्रशेखर की सरकार गिर गई। वापस फिर से अजीत सिंह ने अपने समर्थकों को लेके चंद्रशेखर के स्वाभिमान को वापस लाने की कोशिश में फिर से उसका निर्माण किया। लेकिन विधानसभा के चुनाव परिणामों के बाद उत्तर प्रदेश की राजनीति में अजीत सिंह की जो भूमिका थी उनके कारण जनता दल के नेताओं और अजीत सिंह के समर्थकों के बीच में मतभेद बढ़ गया। उत्तर प्रदेश, आपको पता है, भारतीय चुनाव में उत्तर प्रदेश की जो भूमिका होती है वो अहम होती है। तो यहाँ पे अजीत सिंह की भूमिका के कारण, जो अजीत सिंह ने किया, इसके कारण उनके समर्थकों के साथ ही उनका मतभेद बढ़ गया। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है अन्य पिछड़ा वर्ग का राजनीतिक उदय। जो पिछड़ा वर्ग था, एससी, एसटी, पिछड़ा, तो इन लोगों का राजनीति के अंदर उदय कैसे हुआ, ये लोग राजनीति के अंदर कैसे उभर के आए? तो जब पिछड़ी जातियों के कई वर्गों के बीच में कांग्रेस के समर्थन में गिरावट आई थी, जब लोगों ने कांग्रेस को समर्थन देना बंद कर दिया, इससे गैर कांग्रेसी दलों को अपना समर्थन पाने का जगह मिल गया। जो कांग्रेस के बाहर के लोग थे उन्होंने उन लोगों को अपने समर्थन में ले लिया। जनता पार्टी के कई घटक जैसे भारतीय क्रांति दल और संयुक्ता पार्टी के पास ओबीसी के कुछ वर्गों के बीच में एक शक्तिशाली ग्रामीण आधार था। मतलब वो गांव के लोगों को अपनी पार्टी के अंदर शामिल कर लिए, उनको उन लोगों से बहुमत प्राप्त हो रहा था। अब यहीं पे मंडल मुद्दा आ रहा है। 1978 में जनता पार्टी सरकार ने दूसरे पिछड़ा आयोग का गठन किया। इसका अध्यक्ष जो था वो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे, इसलिए इसे हम मंडल आयोग के नाम से जानते हैं। याद होगा आपको, मैंने आपको पहले भी समझाया था कि जनता दल द्वारा जब मंडल आयोग का सिफारिश किया गया था, इसी कारण से राष्ट्रीय मोर्चा का पतन हो गया था। अब वही हम आपको यहाँ पे समझा रहे हैं कि मंडल मुद्दा है क्या। तो मंडल मुद्दा पिछड़ा वर्ग के जो लोग थे उनके लिए बनाया गया था और इसके अध्यक्ष बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल को बनाया गया, इसीलिए इसे मंडल आयोग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है मंडल आयोग की मुख्य सिफारिशें क्या थी, मंडल आयोग के लिए क्या-क्या बातें महत्वपूर्ण है उसे समझ लीजिए। कहा गया था अन्य पिछड़ा वर्ग जिसे ओबीसी को सरकारी नौकरी में 27 प्रतिशत का आरक्षण देना होगा। भूमि सुधारों को पूर्णता से लागू करना होगा, जमीन को लेके बंटवारा फिर से करना होगा। 1990 के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे श्री वीपी सिंह, उन्होंने सरकार में मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू करने की घोषणा की। इसके खिलाफ देश के विभिन्न भागों में मंडल विरोधी हिंसक प्रदर्शन हुए, कई जगह पर कई लोगों की मृत्यु भी हुई। हिंसक प्रदर्शन के बाद तब जाके मंडल आयोग के बारे में श्री पीवी सिंह की जो सरकार थी उन्होंने इसे लागू करने की घोषणा की थी। अब जान लीजिए कि मंडल आयोग के लागू की घोषणा के बाद क्या-क्या हुआ, इसके क्रिया क्या-क्या हुए, इसके परिणाम क्या-क्या हुए। तो आरक्षण के विरोध में उत्तर भारत के शहरों में व्यापक हिंसक प्रदर्शन हुआ। इसमें छात्रों द्वारा हड़ताल किया गया, धरना प्रदर्शन, सरकारी संपत्ति को नुकसान आदि सभी कुछ आपको पता है कि प्रदर्शन वगैरह में, स्ट्राइक वगैरह में ये सारी चीजें आम बात हो जाती है। परंतु इस विरोध का सबसे अहम पहलू बेरोजगार युवा एवं छात्रों द्वारा आत्मदाह था। जो बेरोजगार लोग थे, जिनके पास नौकरी नहीं थी, उन्होंने मरना शुरू कर दिया, अपने आप को खत्म करना शुरू कर लिया, आत्मदाह, खुद को आग लगाना शुरू कर दिया। आत्महत्या जैसी घटनाएं इसमें शामिल थी। दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्र राजीव गोस्वामी द्वारा सरकार के फैसले के खिलाफ सबसे पहले आत्मदाह का प्रयास किया गया। विरोधियों का तर्क था कि जातिगत आधार पर आरक्षण समानता के अधिकार के खिलाफ है। तमाम विरोधों के बावजूद उन्नीस सौ तिरानवे में तत्कालीन प्रधानमंत्री बीपी सिंह द्वारा ये सिफारिशें लागू कर दी गई। बीपी सिंह ने किसी की नहीं सुनी और ये सब चीजें को लागू कर दिया। उन्होंने इतने छात्रों के मृत्यु, आत्मदाह की परवाह किए बिना इन सभी चीजों को देश के अंदर लागू कर दिया। अयोध्या विवाद के बारे में हमने पहले भी थोड़ी सी चर्चा की थी, अब उसे समझ लीजिए। सोलहवीं सदी, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये बहुत पुरानी बात है। सोलहवीं सदी में मीर बाकी द्वारा अयोध्या, अयोध्या में बनवाई गई मस्जिद के बारे में कहा गया है कि यह मस्जिद मंदिर को तोड़कर बनवाई गई थी। यह मामला अदालत में गया और 1940 के दशक में ताला लगा दिया गया, इसमें इसको लॉक कर दिया गया। बाद में जब ताला खुला तो इस मुद्दे पर वोट बैंक की राजनीति होने लगी। आपको तो पता है राजनीति करने वाले जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो तो हर तरफ से अपने आप को बहुमत में रखना पसंद करते हैं, सरकार में रखना पसंद करते हैं। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को मस्जिद का ढांचा तोड़ दिया गया हिंदुओं के द्वारा। इसके कारण देश में सांप्रदायिक हिंसा फैली। उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई में दंगे हुए। विवाद की जांच के लिए लिब्राहन आयोग का गठन भी किया गया, तब जाके इस मंदिर का निर्माण किया गया है। अब हम बात करेंगे गोधरा कांड। हालांकि शाहबानो प्रकरण के बारे में हमने पहले थोड़ा सा डिस्कशन किया था, यहाँ पे मैं आपको डिटेल्स में समझा दूंगा। उससे पहले मैं गोधरा कांड समझा देता हूँ। 26 फरवरी 2002 की बात है, गुजरात में गोधरा स्टेशन है, एक रेलवे स्टेशन है। साबरमती एक्सप्रेस वहां पे खड़ी थी, वहां पे कार सेवक की एक बॉगी में आग लग गई, मतलब कि लगा दी गई। आप कह सकते हैं कि लोग जो बैठे हुए थे उसमें साधु सन्यासी, उसमें आग लगा दिया गया। यह संदेह करके कि बॉगी में आग मुस्लिमों ने लगाई होगी।
अगले दिन गुजरात में बड़े पैमाने पर मुस्लिमों के खिलाफ हिंसा हुई, बहुत सारे मुसलमानों को मारा गया। यह एक महीने तक चला और 1100 व्यक्ति को मार दिया गया। शाहबानो प्रकरण क्या था? तो शाहबानो एक मुस्लिम महिला थी, ध्यान समझिएगा, जिसे तलाक के बाद पति ने गुजारा भत्ता देने से मना कर दिया। मतलब आपको तो पता है मुसलमानों में तो कई सारी शादियाँ कर लेते हैं। उसके बाद पहली पत्नी को छोड़ के दूसरी के साथ, दूसरी पत्नी को छोड़ के तीसरी पत्नी के साथ, और हर एक पत्नी के साथ दस दस बीस बीस बच्चे पैदा कर देते हैं। तो इन बच्चों को महिलाएँ खिलाएँगी कहाँ से? तो जब पति से उसने कहा कि भाई पैसे दो, तुम्हें जहाँ रहना है रहो, गुजारा भत्ता तो दो, तो उन्होंने मना कर दिया। तो इसके खिलाफ शाहबानो ने सर्वोच्च न्यायालय के अनुच्छेद 44 के तहत शाहबानो के पति से गुजारा भत्ता देने का निर्देश दिया। अब ये एक नया फैसला आया था जिसमें शाहबानो के पति को गुजारा भत्ता देना पड़ा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है सहमति के मुद्दे, विभिन्न दलों में बढ़ती सहमति के मुद्दे निम्न हैं। अब देखिए, नई आर्थिक नीति पर सहमति, जैसा कि मैंने आपको बताया था, डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा नई आर्थिक नीति लाई गई थी, जो आगे चल के भी सरकारों ने फॉलो किया, उसे देश में लागू किया। पिछड़ी जातियों के राजनीतिक और सामाजिक दावों की स्वीकृति हुई, जो ओबीसी थे, जो पिछड़े वर्ग के लोग थे, उनको भी राजनीति में आने का मौका मिला। क्षेत्रीय दलों की भूमिका काफी बढ़ गई, उनके साझेदारी को स्वीकृति किया गया, क्योंकि उनके साथ मिलकर गठबंधन में सरकारें बनाई जाने लगी। विचारधारा की जगह कार्य सिद्धि पर जोर दिया गया, जो कार्य को बेहतर करेगा उसी का समर्थन प्राप्त होगा। ये सारी चीजें थी वो सहमति के कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे के रूप में आप इसे लिख सकते हैं। अब हम बात करेंगे लोकसभा चुनाव 2004 के बारे में। 2000 के चार के चुनाव में क्या हुआ कि बीजेपी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के नेतृत्व में, जिसे हम एनडीए भी कहते हैं, गठबंधन की सरकार को हराया गया और कांग्रेस के नेतृत्व में नया गठबंधन, जिसे संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन की सत्ता में आने के रूप में जाना जाता है। 2004 में यहाँ पे एक पार्टी हारती है, दूसरा पार्टी जीतता है, गठबंधन की सरकार बनती है। वहीं पे अगर हम एनडीए की बात करें, एनडीए थर्ड और फोर्थ, तो मई 2014 में लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला। मतलब पूरे देश में ही लहर था, मोदी मोदी मोदी। तो मोदी की लहर में एक बार फिर से 30 साल के बाद ऐसा घटना हुआ था। देखिए लिखा भी हुआ है कि राजनीति में लगभग लगभग 30 वर्षों के बाद केंद्र में पूर्ण बहुमत वाली एक मजबूत सरकार की स्थापना हुई, जो श्री नरेंद्र मोदी की सरकार थी। 2014 के बाद जब 2019 में लोकसभा चुनाव हुआ तो आजादी के बाद से सत्रहवें में 543 में से 350 से अधिक सीटें जीतकर एक बार फिर बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए ने सत्ता में अपना सरकार बनाया वापस। उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस में भाजपा की उथल पुथल उतार चढ़ाव की सफलता के आधार पर सामाजिक वैज्ञानिकों ने समकालीन पार्टी प्रणाली की तुलना भाजपा प्रणाली से करना शुरू कर दिया।
जहां भारत की लोकतांत्रिक राजनीति में एक बार फिर से कांग्रेस व्यवस्था की तरह एक दलीय प्रभुत्व का युग दिखाई देने लगा। जैसे कांग्रेस प्रणाली के बारे में मैंने आपको बताया था, वैसे ही लोगों ने इसे भाजपा प्रणाली के नाम से मतलब दोनों को सिमिलर बताने लगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है विकास और शासन के मुद्दे। देखिए, अपने पूर्व निर्धारित लक्ष्य सबका साथ सबका विकास नरेंद्र मोदी के द्वारा ही कहा गया था। तो सरकार ने विकास और शासन को जनता के लिए सुलभ बनाने के लिए सामाजिक आर्थिक कल्याणकारी योजनाएं शुरू की है, जैसे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, स्वच्छ भारत अभियान, जनधन योजना, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, किसान फसल बीमा योजना, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना, आयुष्मान भारत योजना। ये सारे योजना प्रधानमंत्री के द्वारा भारत के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए किया गया है। इन सभी योजनाओं का उद्देश्य गांव में रहने वाले परिवार, विशेषकर महिलाएं और केंद्र सरकार की योजना का वास्तविक लाभार्थी बनकर प्रशासन को आम आदमी के दरवाजे तक ले जाना है, जिससे महिलाओं को लाभ मिले, गांव के लोगों को लाभ मिले। इस प्रकार से आपने देखा class twelfth Polotical Science Book number two स्वतंत्र भारत में राजनीति और चैप्टर का नाम है भारतीय राजनीति में नए बदलाव, यहाँ पे समाप्त हो गया है। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।